Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर थ्री है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था दाजी को यूनो वापस छोड़ने के लिए आया था और वो झूमते नाचते गाते जब वापस लौट रही थी तभी उसके सामने डोंगजू गुस्से में आ जाता है, जो कि बेचारा इस बारिश में परेशान हो रहा था टेंट लगाते लगाते। दाजी पूछती है कि यहाँ क्या कर रहे हो? डोंगजू कहता है ये मेरी जमीन है, मैं यहाँ पे कुछ भी करूँ। वैसे तुम्हें अपने काम पे ध्यान देना चाहिए, मुझे सबके साइन ला के दो एग्रीमेंट पेपर पे। दाजी कहती है ये काम तो सिर्फ एक हफ्ते का है, तुम देखो मैं आसानी से कर लूंगी। मगर तब डोंगजू कहता है जिस तरीके से तुम बस ऐसे ही बाहर घूमने के लिए चली जाती हो उस तरीके से तो लगता नहीं है मुझे तुम अभी भी उस लड़के से मिल रही हो जिसने तुम्हें अपनी रियल आइडेंटिटी बताई ही नहीं थी। दाजी कहती है मैं कोई घूमने के लिए नहीं गई थी, मैं वहाँ रेस ट्रैक पे घोड़ों का ध्यान रखती हूँ। तब डोंगजू से कहता है उस दिन तो बड़ा मेरे सामने आके कह रही थी कि मेरी भी इज्जत है, मैं ऐसे ही पैसे एक्सेप्ट नहीं कर सकती हूँ, मगर उसने एक जॉब फेंकी और तुमने वो जॉब एक्सेप्ट कर ली। पता नहीं कितने लड़कों को तुम ऐसे ही फंसाती होगी। दाजी को इसके ऊपर गुस्सा आने लगती है और वो कहती है कि क्या कहा तुमने। मगर डोंगजू चला गया था और दाजी भी गुस्से में अपना काम करने के लिए चली गई थी। एक्चुअली वो गाँव में ही आई थी एग्रीमेंट लेटर साइन कराने के लिए। वो येंगजा आंटी से बात करने ही वाली थी कि उससे पहले ही वो बुराइयां शुरू कर देती हैं कि ये रिजॉर्ट वाले कितने बुरे हैं, हमसे लेटर साइन करवाना चाहते हैं, एक बार सामने तो आए मैं इनका मुंह तोड़ दूंगी। बेचारी शांत हो जाती है। तभी उसे पता चलता है कि अंकल बोंगसू के हाथ में चोट लग गई है और उन्हें किसी हेल्पर की ज़रूरत है। तभी अपना दिमाग चलाती है और कहती है हेल्पर तो है मेरे पास। अब अगली सुबह सुबह बेचारे डोंगजू को उठाने के लिए चली जाती है। ये भी परेशान हो रहा था कि सुबह सुबह क्यों उठाने के लिए आ गई। तब दाजी कहती है तुम्हें लेटर पे साइन चाहिए ना? डोंगजू कहता है वो तो तुम लाने वाली हो। दाजी कहती है कुछ भी हो लेकिन रिजॉर्ट की तरफ से तो तुम ही आए हो, तो तुम्हें साथ में चलना ही पड़ेगा। और इसके बाद अंकल का हेल्पर बना देती है ऐसे। डोंगजू की तो गोबर की बदबू के मारे बुरी हालत हो रही थी। वो दाजी से कहता है कि आखिर ये सब कुछ मुझे क्या करना पड़ रहा है। दाजी कहती है तुम्हें साइन चाहिए तो अपनी इमेज को अच्छा बनाना ही पड़ेगा। डोंगजू कहता है क्या कोई और जगह है जहाँ पे ये बदबू ना आए? दाजी कहती है है ना। और उसके बाद उसे वो इन लोगों की रेस्टोरेंट में ले जाती है और वहाँ पे इससे बर्तन साफ करवा रही थी और फिर कहती है देखो यहाँ गोबर की बदबू नहीं है। तभी अंकल बोंग इसे गेहूं की बोरी उतारने का काम दे देते हैं, मगर इससे इतना वजन उठ ही नहीं रहा था। अंकल कहते हैं कि ये बहुत कीमती है तो इसे ढंग से उतारो। तब डोंगजू कहता है कि इतनी भारी बोरी मैं भला कैसे उठाऊं। अंकल कहते हैं हाँ भाई तुम नवाब ज़्यादा ठहरे, तुमसे कहाँ ये वजन उठेगा। दाजी भी डोंगजू को समझाती है कि ये सच में बहुत इंपॉर्टेंट है। तभी बेचारी की कमर में मोच आ जाती है और दाजी कहती है क्या तुम ठीक हो? डोंगजू कहता है तुम तो दूर ही हो जाओ। फिर आगे उसे गेहूं सुखाने का काम मिल गया था और वो दाजी के दोस्त जोंग से पूछता है कि आखिर दाजी अपना सपना पूरा करने के लिए बाहर पढ़ने के लिए क्यों नहीं गई? जोंग कहता है तुम लोगों के डिवोर्स के बाद वो कुछ आगे बोले उससे पहले ही वहाँ पे आंटी योंगजा पहुंच गई थी। डोंगजू पूछता है कि आप कैसी हैं? आंटी से टॉन्ट कसती हैं, अरे भाई हम जैसे गांव वाले कैसे होंगे, जैसे छोड़ के गए थे वैसे ही हैं। खैर आगे अंकल बोंग डोंगजू से कह करके गए थे कि चार बजे तक सारे गेहूं को सुखाने के बाद अंदर रख देना और खिड़कियां बंद करना मत भूलना, वरना बारिश से सामान खराब हो जाएगा। बेचारा डोंगजू परेशान हो रहा था कि कहाँ बुरा फंस गया। अब आगे बेचारा रात को अपने दर्द पे दवाई लगाने की कोशिश कर रहा था, मगर दवाई भी नहीं लग रही थी। इतने में ही बाहर दाजी पहुंच जाती है और वो कहती है, डोंगजू गेट खोलो, मैं तुम्हारे लिए दवाई लाई हूँ। मगर तब डोंगजू से कहता है कि पहले जख्म देती हो और फिर दवाई लगाने के लिए आ जाती हो, मुझे नहीं चाहिए तुम्हारी दवाई, तुम जाओ यहाँ से। मगर तभी डोंगजू को होश आता है कि बारिश हो रही है और उसने खिड़की बंद नहीं की। वो तुरंत भागता है, मगर तब तक सारे गेहूं खराब हो गए थे। ताजी अंकल से कहती है कि क्या हम इन्हें सुखा करके काम कर सकते हैं? मगर अंकल कहते हैं कि तुम्हें लगता है कि इन्हें सुखा करके वही टेस्ट आ पाएगा? खैर अब ये लोग बड़े ही परेशान हो गए थे और अंकल कहते हैं कि उन्हें अब कुछ दिन के लिए रेस्टोरेंट बंद रखना पड़ेगा। कहता है कि वो नया वीट मंगा देगा, इससे भी महंगा वाला। तब अंकल कहते हैं तुम्हें क्या लगता है कि पैसों से हर दिक्कत सॉल्व हो सकती है? इस वैरायटी का गेहूं मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। मगर फिर भी डोंगजू गुस्से में अपने असिस्टेंट को फ़ोन करता है गेहूं का इंतजाम करने के लिए, और वो दाजी पे भी गुस्सा कर रहा था कि दोबारा से मुझे ऐसे झमेले में मत फंसाना और अपने काम पे ध्यान दो। मगर तभी दाजी देखती है कि उसका टेंट तो ऑलमोस्ट पूरा भीग ही चुका है। तो वो डोंगजू से कहती है कि आज पूरी रात बारिश होने वाली है, सिर्फ कुछ ही दिन की बात है, इसलिए तुम सोने के लिए अंदर आ सकते हो। दाजी तो डोंगजू को अंदर ले आई थी, मगर डायन कहती है कि नहीं, ये यहाँ नहीं रह सकता है, क्या इसके रिजॉर्ट में रूम कम पड़ गए हैं? तब दाजी कहती है कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, मगर डायन साफ साफ मना करके अपने रूम में चली जाती है। अब दाजी अपनी बहन को मनाने के लिए जाती है, तब उसकी बहन पूछती है, दीदी क्या तुम्हें उसे देख करके गुस्सा नहीं आती है कि वो तो कितनी अच्छी जिंदगी जी रहा है और पहले से और भी अमीर हो गया है, लेकिन तुम्हारा क्या, उसकी वजह से तुम्हारी हालत कैसी हो गई है? तब दाजी कहती है सिर्फ एक हफ्ते की बात है, सिर्फ एक हफ्ते के लिए उसे यहाँ पे रहने दो। तो दायन मान ही गई थी और दाजी डोंगजू को उसका रूम दिखा देती है। आगे दाजी डोंगजू के लिए दवाई और टॉवल लेकर के गई थी। वो कहती है मैं इन्हें बाहर ही रख के जा रही हूँ, और ये भी कहती है कि दायुन की बातों का बुरा मत मानना, तुम्हें तो पता ही है कि वो कैसी है। साथ ही साथ वो उससे कहती है मैं मानती हूँ कि मैं बेवकूफ़ हूँ, लेकिन मैं कोई प्लेयर नहीं हूँ, मैंने किसी भी लड़के को डेट नहीं किया है। डोंगजू अंदर कह रहा था किसी भी लड़के ने इसे डेट नहीं किया होगा। दाजी कहती है मुझे लगता है कि तुम्हें मुझसे माफी मांगनी चाहिए। खैर दादी चली जाती है और अब अगली सुबह का सीन दिखाया जाता है। दाजी नहा के निकली थी और डोंगजू से कहती है कि मैं नाश्ता लगाती हूँ। अभी डोंगजू वॉशरूम गया था और वो माफी मांगने की ही प्रैक्टिस कर रहा था। अभी दायन गेट खोल देती है मगर तुरंत बंद भी कर देती है। बेचारा तो घबरा ही गया था। अब ब्रेकफास्ट टेबल पे वो कह रही थी जिस टाइम मैं घर में रहूंगी उस टाइम कोई भी वॉशरूम यूज नहीं करेगा। डोंगजू कहते हैं तुम्हारी गलती है, तुम्हें नॉक करना चाहिए था। दाजी कहती है तो तुम्हें भी गेट बंद करना चाहिए था। खैर इसके बाद डायन कहती है कि यहाँ रहने और खाने के पैसे लगेंगे, हर चीज के ऊपर मैंने प्राइस टैग लगा दिया है, तो पैसे भर के जाना मिस्टर। डायन तो पूरे तरीके से डोंगजू से बदला ले रही थी उसकी बहन को नुकसान पहुंचाने के बदले। डायन के जाते ही दाजी को यूनो का फोन आ जाता है।
उससे कह रहा था कि तुम अभी तक आई नहीं। दाजी कहती है बस मैं खाना खा करके आ ही रही हूँ। तभी डोंगजू गुस्से में बोलता है क्या तुम ये भी रिपोर्ट करती हो कि तुम क्या खाती हो और क्या नहीं। दाजी फोन रख देती है और डोंगजू से कहती है तुम्हारी दिक्कत क्या है। डोंगजू कहता है इसके बाद भी तुम कहोगी कि तुम लोग डेट नहीं कर रहे हो। दाजी कहती है हाँ हम लोग डेट नहीं कर रहे हैं। यहाँ से जाते वक्त डोंगजू कह रहा था तुम्हारी बहन कितनी बदल गई है, उसे ना थोड़े मैनर्स सीखने चाहिए। तो अब दाजी कहती है मेरी बहन को बहुत मैनर्स आते हैं, वो बदतमीज के साथ बदतमीज है और अच्छे के साथ अच्छी है। खैर इधर उन्होंने दाजी को उसके रिजॉर्ट का डिज़ाइन देखने के लिए बुलाया था कि उसकी मदद से अब वो एनवायरनमेंट को बचाते हुए यहाँ पे रिजॉर्ट बना पाएगा। इवन वो तो दाजी को एक जॉब भी ऑफर करता है उसकी मदद करने के लिए। तब दाजी कहती है मैंने आपकी मदद पैसों के लिए नहीं की थी, बल्कि आपने मेरी मदद की थी, इसीलिए मैंने आपकी मदद की थी। खैर आगे दाजी डोंगजू के साथ मिस्टर यंग के पास जाती है उनसे साइन कराने के लिए, मगर वो साइन नहीं करते हैं। ऊपर से वो दाजी को सुनाने लगते हैं कि तुमने अपने इस एक्स हस्बैंड से कितने पैसे लिए हैं जो तुम अब हमसे साइन कराना चाहती हो। दाजी कहती है ऐसी बात नहीं है। अगर ये दाजी को ही उल्टा सीधा सुनाने लगते हैं और डोंगजू से ये बर्दाश्त नहीं होता। वो दाजी से कहता है बस करो, तुम्हें सुनाई नहीं देता, अब चलो मेरे साथ यहाँ से। हाँ कि दाजी उसे रोकती भी है कि उसके लिए ये सुनना आम है, लेकिन तुम्हें कंट्रोल करना पड़ेगा, अगर तुम्हें साइन चाहिए तो लोगों की बात सुननी ही पड़ेगी। डोंगजू कहता है कि तुम्हारी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है। दाजी कहती है मेरे पास सेल्फ रिस्पेक्ट है, मगर तुम तो अभी भी बच्चे हो, अगर तुम कंपनी की तरफ से आए हो तो तुम्हें अपनी ईगो को साइड में ही रखना पड़ेगा। खैर तभी डोंगजू को फोन आता है, उसके मंगाए हुए गेहूं पहुंच चुके हैं, मगर अंकल कहते हैं कि ये बेकार हैं, ले जाओ इन्हें। डोंगजू कहता है ये सबसे महंगी क्वालिटी के हैं। तब अंकल कहते हैं तुम्हें क्या लगता है महंगा होने से वो चीज़ अच्छी हो जाएगी? तुम जैसे लोग जिन्हें लगता है कि पैसे से सब कुछ ठीक हो जाएगा वो बिल्कुल गलत है। अंकल चले जाते हैं और दाजी डोंगजू से कहती है इससे अच्छा तो तुम उनसे माफ़ी मांग लो। डोंगजू कहता है भला मैं माफ़ी क्यों मांगू? दाजी कहती है तुम्हें लेटर पे साइन नहीं चाहिए? डोंगजू कहता है ये तुम्हारा काम है और अगर तुम साइन नहीं ला पाई तो इस फार्म के सपने भूल जाओ। खैर अब इसके बाद डोंगजू रिजॉर्ट वापस लौट गया था और उसका सामान लेने के लिए असिस्टेंट ली भी दाजी के यहाँ पे पहुंच गया था। वो दाजी से कहता है बॉस ने बहुत बड़ा रिस्क लिया है इस फार्म को बचाने के लिए, मैंने सुना है आप उनकी स्कूल फ्रेंड है, शायद इसीलिए वो ये सब कुछ कर रहे हैं। अब दाजी को समझ में आता है और फिर वो डोंगजू को कॉल करती है। डोंगजू से कहता है रात को परेशान करना बंद करो, अब जब सबके साइन ले लेना उसके बाद ही कॉल करना। तब दाजी डोंगजू से कहती है डोंगजू चलो ड्रिंक करने के लिए चलते हैं और मैंने एक लेटर साइन भी करा लिया है। अब डोंगजू आ जाता है और फिर दाजी से कहता है क्या मजाक चल रहा है, खुद के साइन करके ले आई हो। दाजी कहती है उन पंद्रह फैमिली में से मैं भी तो एक फैमिली हूँ, तो मैंने साइन कर दिए। फिर डोंगजू दाजी से कहता है कि बस करो, तुम्हारी ड्रिंकिंग कैपेसिटी कितनी बढ़ गई है। दाजी कहती है इन छह सालों में बहुत कुछ बढ़ गया है, मेरे पेट का मोटापा, मेरी उम्र और साथ ही साथ मेरी ये बदकिस्मती। दाजी डोंगजू से सॉरी और थैंक यू दोनों बोलती है। डोंगजू कहता है इस तरीके से नज़दीक आने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुम बिल्कुल नहीं बदली हो, एक पल करीब आती हो तो दूसरे पल तुम मुझे धोखा दोगी। दाजी कहती है माफ़ कर दो मुझे, इस बार भी तुम्हें मेरी वजह से दिक्कत में आना पड़ गया। डोंगजू कहता है इसमें तुम्हारी गलती क्या है, डायरेक्टर मैं तुम्हारी वजह से थोड़ी ना बना हूँ। दाजी कहती है तुम्हें पता है तुम पहले से बहुत हैंडसम हो गए हो, लेकिन मैं इस वजह से तुम्हें लाइक नहीं करती थी। इसके बाद तो वो बेहोशी हो जाती है। अभी डोंगजू को यूँ से वापस घर लेकर के जाना पड़ता है। अगली सुबह दायन अपनी बहन को लात मार के उठाती है कि अब उठ भी जाओ। अब जब दाजी उठती है तब उसे याद आता है कि कल रात उसने क्या क्या नहीं किया है। डोंगजू से घर वापस ला रहा था तो वो उसे परेशान कर रही थी। उसने कहा था, मेरे प्यारे डोंगजू, तुम यहीं पे हो। खैर जब दाजी को सब कुछ याद आता है तो वो परेशान हो गई थी। तभी डोंगजू से कहता है, वो अच्छा तुम होश में आ गई, वैसे तुम्हें तो आसानी से चढ़ती नहीं थी, फिर कल रात क्या हुआ? दाजी कहती है, डोंगजू तुम यहाँ पे, कल कुछ हुआ था क्या? डोंगजू कहता है, ओहो ज़्यादा भोली बनने की ज़रूरत नहीं है, अगर दोबारा तुमने ड्रिंक करके मुझे किस किया तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, और आइंदा से किसी और लड़के के साथ ऐसे ही ड्रिंक मत करना। खैर तभी डोंगजू को जिनयोंग का फ़ोन आता है। वो उससे मिलने के लिए जाता है तो जिनयोंग उसे बताती है कि अब से वो डीआई रिजॉर्ट की डिज़ाइन टीम की हेड है। तो वहीं दाजी वो यूनो को देखती है हॉर्स राइडिंग करते हुए। खैर यूनो दाजी के पास आकर के कहता है, मिस ली दाजी तुम जब भी आसपास होती हो मेरा मूड अपने आप ही ठीक हो जाता है। तब दाजी कहती है, क्या आप चाहते हैं कि मैं आपको एक और मूड ठीक करने वाली जगह बताऊं? फिर दाजी उसे एक पेड़ के पास ले जाती है और उससे कहती है कि मैं इस पेड़ से बहुत सारी बातें करती हूँ और ये मेरी सारी बातें सुनता है, तो जब आपको मन हो आप इससे बातें कर सकते हैं। यूनो कहता है, ये पेड़ खूबसूरत है, बिल्कुल किसी की तरह। दाजी कहती है, मिस्टर आपको नहीं लगता आप एक नंबर के प्लेयर हैं? तब यूनो कहता है, फिर तो दाजी तुम भी प्लेयर हो। दाजी कहती है, आपने मुझे मिस दाजी नहीं बुलाया, ये अच्छा है, आप मुझे सिर्फ दाजी बुला सकते हैं। खैर अब डोंगजू और जिनयोंग का आमना सामना दाजी और यूनो से हो जाता है, मगर यहाँ तो दाजी और डोंगजू हैरान थे कि यूनो जिनयोंग पहले से ही एक दूसरे को जानते हैं और बातों से तो ऐसे लग रहा था कि बहुत अच्छे से जानते हैं। तभी जिनयोंग पूछती है, आखिर ये कौन है? तब यूनो कहता है, ये है ली दाजी, वो लड़की जिसे मैं पसंद करता हूँ। ये सुनकर के दाजी हैरान होती है और डोंगजू को गुस्सा आ रही थी। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।